नमस्कार दोस्तों, मैं उमेश शर्मा chart analysis channel पे आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आज बाजार में किस तरीके से हलचल हुई, क्या क्या आज मार्केट में पैटर्न देखने को मिले और फिर उसके बाद आपको बताऊंगा कि आज हमने अपने टेलीग्राम चैनल पे आपको कौन से कौन से स्टॉक रिकमेंड किए थे और उनमें आज क्या हुआ। और लास्ट में आपको बताऊंगा कि दोस्तों आज मुझे बाजार में जो बहुत बड़ा लॉस हुआ है, जो कि सिक्सटी फोर थाउजेंड एट हंड्रेड का है, कुछ पैंसठ हजार रुपए के आसपास का, वो मुझे लॉस क्यों हुआ। तो दोस्तों ये जो वीडियो है पूरी तरीके से एजुकेशनल है और इस वीडियो को शुरू से लेके आखिर तक जरूर देखिएगा। और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं करा है तो उसको सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को क्लिक करना मत भूलिएगा, जिससे जब भी आगे हम कोई वीडियो पोस्ट करेंगे तो सबसे पहले वो वीडियो आप तक पहुंचेगी। और ये जो वीडियो है दोस्तों कहीं ना कहीं आपके लिए मोटिवेशनल भी रहेगी। तो चलो दोस्तों अब इस वीडियो को कंटिन्यू करते हैं और सबसे पहले लेके जाऊंगा आपको मैं अपने टेलीग्राम चैनल पे। तो दोस्तों यहाँ पे हम जाते हैं अपने टेलीग्राम चैनल पे। ये मेरा चैनल है Chart Analysis. तो आज दोस्तों हमने आज कुछ खास आपको रिकमेंड नहीं करा था, सिर्फ एक स्टॉक आपको रिकमेंड किया था, वो था एक्सिस बैंक। एक्सिस बैंक के बारे में दोस्तों आज हम एनालिसिस करते हैं। तो आज एक्सिस बैंक में पैटर्न बना था जिसको बोलते हैं हम डबल बॉटम। ये पैटर्न बना था दोस्तों डबल बॉटम, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं, ये बना था दोस्तों आवरली चार्ट में एक्सिस बैंक में। आज मॉर्निंग में ही दोस्तों इसका हमने मैसेज कर दिया था। तो जल्दी से दोस्तों इसके चार्ट पे जाते हैं और चार्ट पे समझते हैं और उसके बाद देखेंगे एक्सिस बैंक में क्या हुआ। जो हमने दोस्तों आपको रिकमेंड किया था बाय करने के लिए, वो हमने किया था थ्री फिफ्टी थ्री पे। तो एक्सिस बैंक के चार्ट पे जाते हैं और जल्दी से दोस्तों यहाँ पे आज देखते हैं और कि एक्सिस बैंक में कौन सा पैटर्न आज देखने को मिला और उसमें आज क्या हुआ। तो हम इसको दोस्तों हम एनालिसिस करेंगे तो देखेंगे एक्सिस बैंक काफी दिनों से गिरता हुआ जा रहा था और आज आवरली चार्ट पे एक्सिस बैंक में एक पैटर्न बना जिसको बोलते हैं डबल बॉटम। इसको क्या बोलते हैं? Double bottom. और इसके साथ साथ दोस्तों इसमें पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी थे। यहाँ देखेंगे तो पॉजिटिव डाइवर्जेंस भी आ रहे थे एक्सिस बैंक में। यहाँ पे लिख देता हूँ, एक्सिस बैंक में ये पैटर्न देखने को मिला था। यहाँ पे देखते हैं अब हुआ क्या दोस्तों, हमने तो आपको थ्री फिफ्टी थ्री के आसपास बोला था बाय करने के लिए और उसके बाद इस स्टॉक ने जो हाई बनाया वो थ्री सिक्सटी सिक्स का लगाया, जहां से दोस्तों आपको बोला था बाइंग करने के लिए, वहां से तेरह रुपए ये दोस्तों स्टॉक रॉकेट हो गया था। तो आशा करता हूं दोस्तों आपने एक्सिस बैंक में ट्रेड किया होगा और अच्छे पैसे बनाए होंगे। तो ये तो रहा हमारा एक्सिस बैंक का ट्रेड जो हमने आज आपको बताया था। बट आज की वीडियो में मैं दोस्तों बताना चाहता हूँ कि मुझे आज बहुत बड़ा लॉस हुआ है। वो हुआ है दोस्तों कुछ चौसठ हजार आठ सौ रुपए का, पैंसठ हजार रुपए का मुझे लॉस हुआ है। तो लॉस मुझे क्यों हुआ था उसके बारे में दोस्तों से डिस्कस करना चाहूंगा कि मैं डेली बेसिस पे एक स्टॉक के पीछे पड़ा हुआ था, वो था AUROPHARMA। पीछे नहीं पड़ा हुआ था, पैटर्न बना हुआ था उसमें डेली चार्ट पे। तो मैं डेली उसे सेल कर रहा था, नीचे आता प्रॉफिट बुक कर रहा था, फिर डेली सेल कर रहा था, फिर नीचे आ रहा प्रॉफिट बुक कर रहा था। और मुझे लग रहा था कि ये स्टॉक छह सौ रुपए तक जा सकता है।
पैटर्न कौन सा था? डार्क क्लाउड कवर और डबल टॉप पैटर्न बना हुआ था। देखो मार्केट में दोस्तों टारगेट भी आते हैं, STOPLOSS भी लगते हैं, ये इस गेम का पार्ट है दोस्तों, तो इससे ज्यादा हताश होने की जरूरत नहीं है। मुझे लगता है कई लोगों के एस एल कटे होंगे और कई लोग इससे निराश भी होंगे, बट दोस्तों निराश होने की बात नहीं है। मुझे भी लॉस हुआ है, मुझे भी पैंसठ हजार रुपये का लॉस हुआ है। अभी जो लास्ट मंथ में मैंने ट्रेड करके पैसे कमाए थे कुछ चार लाख बासठ हजार रुपये, और कल और परसों जो मुझे प्रॉफिट हुआ था कुछ वो पचास हजार के आसपास का हुआ था। तो मेरा भी जो यहाँ पे फंड था वो पांच लाख रुपए के आसपास का था, वो उसमें से भी पैंसठ हजार रुपये गायब हो चुके हैं। तो मेरे पास अभी जो बैलेंस होगा वो चार लाख पैंतीस हजार रुपये के आसपास होगा। बट कोई बात नहीं दोस्तों, होता है, लॉस भी होता है, प्रॉफिट भी होता है, ये इस गेम का पार्ट है। अब बात आती है दोस्तों कि मुझे लॉस क्यों हुआ था, क्योंकि मैंने यहाँ पे एक ट्रेड लिया था जिसमें पैटर्न बना था जिसको बोलते हैं डार्क क्लाउड कवर पैटर्न, और तीन सौ पचपन के आसपास इसमें सेलिंग कंफर्म हो गई थी। तो मैं डेली यहाँ पे सेल कर रहा था, जब भी बाजार ऊपर ओपन हो रहा था यहाँ पे इन रेंज में मैं सेल कर रहा था, नीचे आता था बाय कर लेता, ऊपर जाता सेल कर लेता, नीचे जाता बाय कर रहा था। तो आज भी मैंने अपनी पोजीशन बनाई थी कुछ सिक्स सेवेंटी के आसपास सेलिंग में, फिर उसको मैंने एवरेज भी करा था और बाद में मेरा सिक्स नाइंटी नाइन का एस एल कट गया, जिसमें मुझे बहुत बड़ा नुकसान हुआ। बट ये इस गेम का पार्ट है, लॉस भी होता है, प्रॉफिट भी होता है, कोई बात नहीं। हमारा काम है दोस्तों कर्म करना। बाद में दोस्तों कई बार चीजें हमारे फेवर में भी होती है, कई चीज हमारे फेवर में नहीं भी होती। तो STOPLOSS कटता है, और STOPLOSS कटने चाहिए। STOPLOSS क्यों कटने चाहिए? STOPLOSS इसलिए कटने चाहिए क्योंकि जब आपका STOPLOSS कटता है, यानी कि जब आपको लॉस होता है, तो उस लॉस से आपको हमेशा एक्सपीरियंस मिलता है, क्योंकि जो एक्सपीरियंस आता है वो हमेशा बैड एक्सपीरियंस से आता है और बैड एक्सपीरियंस हमेशा फेलियर से आता है। तो फेल होना भी बहुत दोस्तों जरूरी है। तो इसलिए आज मैं इतना परेशान नहीं हूँ, क्योंकि पैंसठ हजार रुपये का लॉस बहुत बड़ा होता है, बट मुझे परेशानी नहीं है क्योंकि आज मुझे कुछ ना कुछ सबक मिला ही है इससे। अब एक चीज और है दोस्तों जो आपके सामने डिस्कस करना चाहता हूँ, बट उससे पहले मैं एक चीज आपको बता देता हूँ कि अगर आपको भी इस तरीके का technical analysis सीखना है जो बिल्कुल एडवांस है, तो आप मेरी वेबसाइट पे जाइए W W W dot chart analysis dot co dot in, वहां पे जाके आप यूजर I D create करके मेरा ऑनलाइन कोर्स परचेज कर सकते हैं। जो मेरा बारह साल का एक्सपीरियंस है वो मैंने वहां पे डाल दिया है। इसके साथ साथ मैं आपको अपने टेलीग्राम चैनल पे भी सपोर्ट देता हूँ। मेरे दो चैनल है, एक पब्लिक और एक प्राइवेट। प्राइवेट में आपको रखता हूँ, संडे के आपको वेबिनार भी देता हूँ, और आपको कोई भी डाउट, कोई भी सपोर्ट चाहिए तो आप मेरे से डायरेक्टली भी बात कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको एडवांस technical analysis सीखना है तो जल्दी से जाके मेरी वेबसाइट पे जाइए, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन पे है, वहां जाके आप technical analysis का कोर्स कर सकते हैं, जिसमें candlestick pattern, chart pattern, indicator, advance gap theory, इसके साथ साथ टाइम फ्रेम का कॉम्बिनेशन, साइकोलॉजी, डिमांड सप्लाई, वो आपको वहां पे मिल जाएगी। ये कोर्स करने के बाद आपको दूसरा कोई technical analysis का कोर्स करने की जरूरत नहीं है। अब दोस्तों एक चीज और थी जो मैं आपको बताना चाहता था, ये था कि अभी मेरा जो प्रॉफिट होगा वो सब कुछ लॉस वगैरह काट कुट के कुछ चार लाख तीस हजार रुपए के आसपास का होगा। अब मैं कल क्या करूंगा, इसके शेयर्स खरीदूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कुछ ऐसे शेयर्स हैं जो मुझे लग रहा है खरीदने चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए। और मैं मार्केट में लोगों से बात भी कर रहा हूँ तो वो कह रहे हैं जी मार्केट छह हजार आएगी, कोई कह रहा पांच हजार आ जाएगी, कोई कहता है जी खत्म ही हो जाएगी चार हजार तक आ जाएगी।
तो इस तरीके की बातें हो रही हैं, तो मुझे लग रहा है कि ये बहुत अच्छा टाइम है स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट करने का। हालांकि मेरे पास ऑलरेडी दस लाख रुपए के शेयर्स हैं, उसकी होल्डिंग है, बट मुझे लग रहा है कि चार लाख तीस हज़ार रुपये का जो मेरे पास फंड अभी बचा हुआ है तो उसके भी मैं कल शेयर्स खरीद लेता हूँ। तो आज मैं रात को बैठ के सोचूंगा कि कौन से शेयर्स मुझे लेने चाहिए। मुझे कुछ स्टॉक लग भी रहे हैं कि जिसमें खरीदारी बनती है, और रात को आज मैं कुछ सोचूंगा और कल एक वीडियो बनाऊंगा कि उसमें आपको बताऊंगा कि कौन से कौन से शेयर्स मैंने परचेज किए हैं। तो दोस्तों अब मैं क्या करूंगा, अब एक नई सीरीज बनाऊंगा। अब नई सीरीज कैसे है, क्योंकि देखो आप कई लोग हैं जो मेरे को काफ़ी दिन से फॉलो कर रहे हैं और कुछ लोग हैं जो कुछ दिन पहले ही आए हैं। तो मैं क्या करूंगा, उन सबके शेयर्स खरीद लूंगा। अब हो क्या जाएगा कि मेरा अकाउंट बैलेंस हो जाएगा जीरो। मतलब कहने का मतलब है कि दस लाख के पहले शेयर और चार साढ़े चार लाख के बाद में शेयर लूंगा, तो साढ़े चौदह लाख रुपए के आसपास के शेयर ले लूंगा, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, फंड जीरो हो जाएगा उसके बाद। और ठीक है, उस होल्डिंग के एक्सपोजर की जो लिमिट मिलती है उसके हिसाब से मैं ट्रेड करूंगा। और दोस्तों फिर से जीरो से शुरुआत करूंगा। जैसे मैंने सीरीज बनाई थी ना कि छह सौ छियालीस रुपए से मैंने चार लाख बासठ हजार का प्रॉफिट कैसे किया, वैसे ही दूसरी सीरीज बनाऊंगा और उसमें क्या करूंगा, कम क्वांटिटी में काम करूंगा, पांच सौ शेयर, हजार शेयर, पंद्रह सौ शेयर, इस तरीके से काम करूंगा। और दोस्तों आपके साथ मिलकर करूंगा, जो भी मैं ट्रेड लूंगा वो मैं टेलीग्राम चैनल में पोस्ट करूंगा, तो हम लोग क्या है साथ मिलकर चलेंगे। ऐसा नहीं होगा कि मेरे ट्रेड अलग है और आपके ट्रेड अलग है, ऐसे नहीं है, हम सबके ट्रेड एक जैसे होंगे। अगर मेरे को प्रॉफिट होगा तो आपको भी होगा। ज्यादा से ज्यादा सपोर्ट तो वैसे मैं अपने पर्सनल टेलीग्राम चैनल पे ही देता हूँ, बट दोस्तों कुछ मैं सपोर्ट आपको पब्लिक चैनल पे भी दूंगा जो कि बिल्कुल फ्री है। या तो दोस्तों आप कोर्स लेके आप मेरे पर्सनल टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन भी हो सकते हैं। तो दोस्तों हम दोबारा से ट्रेडिंग करेंगे, उसमें जीरो से स्टार्ट करेंगे, तो फिर देखते हैं महीने के आखिर में क्या होता है। तो एक नई सीरीज है दोस्तों, तो हम सब लोग साथ मिलकर चलेंगे और देखते हैं फिर आगे क्या होता है। तो कई लोगों को मेरी बात अगर समझ में आई होगी तो जरूर कमेंट बॉक्स पे कमेंट भी करिएगा, आपका इस पे क्या कहना है। तो अब मैं एक चीज और कहना चाहता हूं दोस्तों कि आप मेरे थ्रू Angel Broking में अपना फ्री डीमैट अकाउंट भी ओपन करा सकते हैं, क्योंकि ब्रोकर बहुत जेन्युइन है, बहुत अच्छी सर्विसेज है इसकी। तो जल्दी से जाइए, एक लिंक है नीचे डिस्क्रिप्शन पे Angel Broking का, वहां पे जाइए, अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन कराइए, बहुत अच्छी सर्विस है। अगर आपके पास ऑलरेडी दूसरा अकाउंट है किसी और ब्रोकर के साथ तो फिर भी कोई बात नहीं, आप इस ब्रोकर के साथ अपना डीमैट अकाउंट जरूर ओपन कराइए, क्योंकि दो ब्रोकर का अल्टरनेटिव आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप मेरे लिंक के थ्रू अपना फ्री डीमैट अकाउंट ओपन कराते हैं तो संडे का वेबिनार मैं आपको फ्री दूंगा। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आज की वीडियो आपको पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। अगर आपको कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरी है तो नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, धन्यवाद।